Rajasthan की राजनीति में यदि चर्चित चेहरों की बात की जाए तो हनुमान बेनीवाल उन चेहरों में से है जो अपनी बोली और अपने तीखे बयानों के लिए हमेशा चर्चाओं में रहते हैं। upchunav में गठबंधन की बात उठी थी, लेकिन लगातार हनुमान बेनीवाल की ओर से पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा पर जुबानी हमलों के बाद कहीं ना कहीं ये बात थी कि आरएलपी के साथ congress गठबंधन नहीं करेगी और आखिरकार हुआ भी यही। congress ने सातों सीटों पर अपने ही प्रत्याशियों को उतारते हुए आरएलपी के साथ गठबंधन की तमाम अटकलों को दूर कर दिया। तो वहीं अब हनुमान बेनीवाल के निशाने पर इस समय पूरे देश की राजनीति में सिर्फ एक ही इंसान है, वो है पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा। हनुमान बेनीवाल ने एक टीवी इंटरव्यू में कहा है कि गोविंद सिंह डोटासरा ने पेपर लीक के मामले में किरोड़ी लाल मीणा के पैर पकड़े हैं, उन्होंने माफी तक मांगी है। हनुमान बेनीवाल ने सा, इसके साथ ये भी कहा कि ये बात मुझे खुद किरोड़ी लाल मीणा ने बताई है कि उसने घर आकर पैर पकड़ लिए हैं, मैं क्या करूं। जिस पर हनुमान बेनीवाल ने यह कहा कि पेपर लीक का मामला आपका है, आप ही जानो क्या करना है। इसके साथ ही हनुमान बेनीवाल ने यह तक कहा कि पेपर लीक यदि कोई करता है, भ्रष्टाचार करता है, तो मैं उसके साथ नहीं हूं, चाहे वह किसी भी जाति का हो, धर्म का हो या पार्टी का हो। ऐसे में हनुमान बेनीवाल जो लगातार पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा को आंखें दिखा रहे थे, खींवसर की सीट पर अपनी पत्नी कनिका बेनीवाल को खड़ा किया है, तो वहीं आज खींवसर में पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा अपने प्रत्याशी के समर्थन में फटकारे करते हुए नजर आए। तो वहीं अब हनुमान बेनीवाल का ये बयान पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा पर दिया अब तक का सबसे बड़ा बयान है। ऐसे में राजनीतिक गलियारों में एक बार फिर से सियासत गर्मा गई है, क्योंकि हनुमान बेनीवाल का बयान कहीं ना कहीं राजस्थान की राजनीति में बड़ा भूचाल लाने वाला है। आप देखते रहिए TheNagariMedia, मैं हूं ललित वर्मा।